Halo dosto नमस्कार, कैसे आप लोग? उम्मीद करते बहुत अच्छे होंगे। चलिए आज हम बात करेंगे मोटापा, ओबेसिटी क्या होती है, मोटापा क्या होती है, कैसे इसको घटाएं, कैसे इसको मेंटेन करें, क्यों होती है, कैसे इससे बचें। आजकल कहते हैं बहुत ज़्यादा चर्बी बढ़ गई है, मोटा होते जा रहा है। आजकल मोटापा एक बहुत बड़ी कॉमन बीमारी बन चुकी है। मतलब मोटापा से हम लोग बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं, हमेशा टेंशलाइज रहते हैं। आखिर क्यों होती है, चलिए पहले ये जानते हैं। तो मोटापा होने का बहुत सारा कारण है। यदि आपकी नींद ठीक से नहीं ले रहे हैं उस वजह से हो रहा है, ज़्यादा स्पाइसी चीज़, ज़्यादा मसाले वाले चीज़ ले रहे हैं, ज़्यादा हाई कैलोरी डाइट ले रहे हैं, फैटी चीज़, गरिष्ठ चीज़ ज़्यादा ले रहे हैं, उस वजह से हो सकता है। आपकी लीवर में कोई गड़बड़ी हो रही है जिस वजह से पाचन क्रिया ठीक से नहीं हो रही है, उस वजह से हो सकती है। किडनी में कोई दिक्कत है उस वजह से हो सकती है। ज्वाइंट पेन है उस वजह से भी आपको लगेगा हैवी हैवी जैसे, मतलब अर्थराइटिस का कंप्लेन हो गया, जिसको यूरिक एसिड बढ़ जाती है उसको होने का चांसेस ज़्यादा रहती है। आपकी फिजिकल वर्क, मतलब खाना खा रहे हैं तो आप फिजिकल वर्क ठीक से नहीं कर रहे हैं, तो उस वजह से क्या हो रही है, आपके अंदर जो भी कैलोरी जो आप ले रहे हैं खाना वो ठीक से जाए पचता नहीं है, उस वजह से भी मोटापा चर्बी बढ़ने का चांसेज रहता है। जितना आप इंटेक कर रहे हैं उसके अनुसार से आप फिजिकल वर्क नहीं कर रहे हैं, आप पानी बहुत कम ले रहे हैं उस वजह से हो सकती है। या फिर जेनेटिक, कुछ ऐसी फैक्टर है जेनेटिक भी होती है, और कुछ ऐसी दवाई का भी साइड इफेक्ट से मोटापा होने का ज़्यादा चांसेज रहता है। चलिए हम लोग जान गए कुछ ऐसी कारण है। तो अब हम जानते हैं इसको पहले क्या पेशेंट आएगा तो दिक्कत सब लेकर आएगा। तो पेशेंट आएगा तो मोटापा में बहुत सारा कारण लेकर आएगा, कंडीशन एकदम कुछ करने का मन नहीं करेगा, पूरा पेट भारी रहेगा, सर भारी लगेगा, कब्जियत होगा, मन सुस्त लगेगा, है ना, नींद ठीक से नहीं होगा, मन बेचैन टाइप का रहेगा। जो ज़्यादा चर्बी वाले पेशेंट होते हैं ना उनको बहुत ज़्यादा पसीना आते रहता है, ये कंडीशन मतलब बेचैनी टाइप का रहेगा, दम फूलेगा, थोड़ा भी सीढ़ी चलेगा तो उसको लगेगा, पेशाब करने में परेशानी होगी, चल फिर नहीं पाएगा, है ना, उठने बैठने में ज्वाइंट में तकलीफ होगी, ज्वाइंट में लगेगा घुटना सब जाम हो गया। ज़्यादा ओबेज होने की वजह से क्या होता है, आपके घुटने का लोड लेने की क्षमता कम जाती है। ये कुछ लक्षण देखने को मिलेगा जब पेशेंट आएगा, मोटे पेशेंट खास करके ओबेसिटी वाले जिनकी ज़्यादा चर्बी बढ़ जाती है, उनको ये सब दिक्कत लेकर के आएगा। तो उनको पहले ये कन्विंस करना है कि आप इसको मेंटेन पहले कर सकते हैं। कुछ ऐसी आप मेंटेनेंस करने से भी ठीक हो जाएंगे, जैसे आप ज़्यादा स्पाइसी वाली चीज़ नहीं लेना है, ज़्यादा मसाले वाली चीज़, ज़्यादा हाई कैलोरी डाइट वाला नहीं लेना है, ज़्यादा गरिष्ठ चीज़ नहीं लेना है, पानी अधिक लेना है, फिजिकल एक्सरसाइज ज़्यादा से ज़्यादा करना है, है ना, हैवी वेट जो हो रही है उसको काटना है। आपको एक बार में ठीक से मतलब पूरा पेट भर के नहीं खाना खाना है, लो कैलोरी डाइट लेना है, पानी अधिक लेना है, नींद ठीक से लेना है, जेनेटिक फैक्टर को दूर करना है। ये कुछ कंडीशन लेने से आप ये मेंटेन कर सकते हैं। अब हरी साग सब्जी ले सकते हैं, जूसी वाली चीज़ ले सकते हैं, विटामिन सी और विटामिन ई की मात्रा ज़्यादा मात्रा में लेंगे, फाइबरस चीज़ ज़्यादा लेंगे, सलाद की मात्रा ज़्यादा लेंगे, ग्रीन वेजिटेबल ज़्यादा लेंगे, तो आपको बहुत हद तक ये मेंटेन हो जाती है। अब मेंटेनेंस हो गई है तो आप क्या इसके लिए होम्योपैथिक में दवाई सोचेंगे? तो इससे बचने के लिए हम बहुत ही कारगर दवाई एक होम्योपैथ में देते हैं, जो किसी भी तरह का चर्बी बढ़ा हुआ, बेचैनी हो रही है, दर्द हो रही है, सर में दर्द हो रही है, चल फिर नहीं पाते हैं, उठ बैठ नहीं पाते हैं, कोई भी काम करना मुश्किल हो गया है, तो इससे बचने के लिए हम क्या दवाई देते हैं चलिए जानते हैं। इसी तरह की नई जानकारी देखने के लिए आप मेरे चैनल में बने रहें। यदि आप नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लें और बगल में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि इसी तरह का नए नए जानकारी आपको हमेशा मिलते रहें। इसी तरह के नए नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए हम ले लेकर आते हैं। इस तरह के नई जानकारी हमेशा मिलते रहे। चलिए अब हम बात करेंगे ऐसी कौन सी होम्योपैथ में दवा है जो आपकी चर्बी को गला के निकाल देगी, बढ़ी हुई जो एक्सेस फैट है उसको गला देगी, जमी हुई फैट को कमा देगी, जो आपका एकदम उठना बैठना मुश्किल हो गया उसको स्लिम कर देगा, पूरा बॉडी फिट हो जाएगा, हर काम आप आराम से कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं ऐसी कौन सी होम्योपैथिक में दवा है। तो हम बात करेंगे Fucus vesiculosus. Fucus vesiculosus एक मदर टिंचर है जो कि 10-10 बूंद करके 3 बार आधा कप पानी में लेंगे तो ये किसी भी तरह के एक्स्ट्रा फैट को जलाने में, काटने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। और इसके साथ एक और दवाई लीजिएगा Phytolacca. Phytolacca का मदर टिंचर यदि आप 10-10 बूंद करके 3 बार लीजिएगा तो ये क्या करेगा, आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को एक्टिव कर देगा जो कि पचाने में मदद कर रहा है, और जो एक्स्ट्रा फैट है उसको कमाने में बहुत अच्छा कारगर पैदा करता है। इसी तरह की नई जानकारी देखने के लिए आप मेरे चैनल बने रहें। धन्यवाद।